देखे हमें तो बहुत ही अफसोस हो रहा है क्योंकि हमारे लिए सदन बहुत कीमती समय है पुरे राज्य के लिए बहुत कीमती समय है और जिस हरकत से विपक्ष इसे नहीं चलने दे रहे हैं पुरे राज्य के लिए दुरभाग गया है और आपको मैं बताना चाहूंगी अध अधिकारियों के लिए ऐसे में इतना मज़ा है क्योंकि कोई जवाब दे ही नहीं है कोई रेस्पॉंसिबिलिटी अकाउंटिबिलिटी नहीं है और यही सब हरकत से हमको लगता है 20-22 साल हो गया है राजे का क्या हालत है यही सब क्योंकि सदन को कभी किसी ने उसका गरीमा को नहीं समझा उसका इंपॉर्टेंस को नहीं समझा इतने जरूरी जरूरी इशी का हम लोगों को यहां सल्यूशन मिल सकता है अपने छेत्रे लोगों कितने अधिकारियों का जो है एक मतलब काम का आच्रह ने उन सभी चीजों का पोल खुल सकता है मगर यह सदन को तरीके से नहीं चलने दे रहे हैं आज आप लोगों नहीं देखा होगा कि मुझे तो इस बात का शौक लगा कि 1932 क्यों का क्या हुआ इस टी-शिट पेको पहन के आए थे भाजपा के सदस्गन मानने सदस्गन अब उनसे मेरा यही सवाल है और मैं तो मतलब उनसे यही पूछना चारी अब मैंने फ्लाक कार्ड भी उनको दिखाया इसके लिए कि जब हम यहां पे सदन से पारित करके गवर्नर के यहां गय थे सब समती से हम सरदलिये गय थे अब उनको भी इन्वाइट भेजा गया था वो कहा थे क्यों नहीं आए दूसरी बात जब 1932 डोमसाइल आंदोलन चल सबसे एहन समय है क्योंकि भाजपा वही कर रही है यहां के लोगों के लिए जो वह पूरे राज्य में पूरे देश भर में कर चुका है उन्होंने आई वाशिंग का काम अगर हमारी जनता इससे बच पाएगी इससे समझ पाएगी बिहाइंड बिट्वीन दे लाइन्स बचा सकते हैं नहीं तो इनका तो हरकत आप देखी रहें क्या है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले